Hello everyone, welcome back to your own channel English with Mamta Keshari. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी ठीक होंगे और आप सबकी प्रिपरेशन अच्छे ढंग से चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, अभी बहुत सारे लोग जो UP TGT-PGT Aspirants हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि काफ़ी डीमोटिवेट हो रहे हैं। और डीमोटिवेट होने का एक वजह है कि एग्ज़ाम डेट आपका आ नहीं रहा है। एक तो एग्ज़ाम डेट नहीं आ रहा है और ये देखने को मिल रहा है कि यूपी में जितने भी एग्ज़ाम इस समय हो रहे हैं सभी के सभी कहीं ना कहीं लीक हो जा रहे हैं, कुछ ना कुछ गड़बड़ी हो जा रही है और वे फाइनली निरस्त हो जा रहे हैं। तो इन सब निगेटिविटी को देख करके एक जो पढ़ने की इच्छा होती है वो ख़त्म होती जा रही है, हमारा motivation ख़त्म हो जा रहा है, कहीं ना कहीं हम डीमोटिवेट हो गए हैं और एक उत्साह के साथ हम पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं। तो कुछ इन्हीं बातों पे हम चर्चा करेंगे आज के वीडियो में। तो देखिए, ये सब चीज़ें हमेशा आपको देखने को मिलेंगी, ऐसा नहीं है कि अभी ही देखने को मिल रहा है। और मेरा मानना ये है कि हम उस चीज़ के बारे में सोचें जिस पे हमारा कंट्रोल है, ठीक है। तो अगर हम छोड़ देते हैं सब कुछ, डिमोटिवेट होकर के पढ़ाई नहीं करते हैं या फिर अनमने मन से पढ़ते हैं, तो क्या उससे हमें कोई फ़ायदा मिलने वाला है? तो जवाब यही आएगा कि उससे कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला। तो जहाँ कुछ भी उम्मीद हो वो वहाँ हमें उम्मीद को नहीं छोड़ना चाहिए, ठीक है। तो हमारे जो वश में नहीं है उसको आपको नहीं सोचना है। और हमेशा ही कभी ऐसा नहीं कहा जा सकता कि कोई भी एग्ज़ाम पूरी तरह से पारदर्शी तरीके से कराया जा रहा हो, कभी ऐसा आप नहीं कर सकते। हर एग्ज़ाम में जब भी कभी भी होगा तो कुछ परसेंट, बीस परसेंट या तीस परसेंट ज़रूर ऐसा होता है कि जो किसी के सोर्स के द्वारा या फिर कहीं पैसे दे करके लोग सेलेक्ट होते हैं। तो इसका मतलब ये भी नहीं है कि जो पढ़ने वाले बच्चे हैं या जो मेहनत करने वाले बच्चे हैं वो सिलेक्ट नहीं होते हैं, वो भी सेलेक्ट होते हैं, ठीक है ना। जब हम लोग भी एग्ज़ाम दिए थे तो बहुत सारे लोग ऐसे थे जो सोर्स के द्वारा एक किसी ना किसी तरीके से, ठीक है, वो सेलेक्ट हुए थे। लेकिन उसमें उसी में ऐसे लोग भी थे जो कि बिल्कुल अपनी मेहनत के बल पे, जैसे हम लोग की बात कर ले तो एक रुपया नहीं लगा था, हम लोग अपनी मेहनत से सेलेक्ट हुए। तो पढ़ने वाले बच्चे ज़रूर सेलेक्ट होते हैं। तो आपको ये सब चीज़ों में दिमाग नहीं लगाना है, बल्कि जब आप अपनी मेहनत पे अगर भरोसा करना है तो आपका हथियार है मेहनत, और मेहनत करने में कोई पैसा नहीं लगता है, ठीक है। अब ये हम पे डिपेंड करता है कि हम कितना मेहनत कर लेते हैं, ठीक है, कितना समय दे लेते हैं और हम सिलेक्शन ले सकते हैं, ठीक है ना। तो जो चीज़ आपके हाथ में है, जो चीज़ आप कर सकते हैं, जिसकी वजह से आपका ज़िंदगी बदल सकता है, उसके बारे में सोचिए। और भले ही हमारे चारों तरफ निगेटिविटी फैली हो, ठीक है, लेकिन अगर हम अंदर से बिल्कुल शांत हैं, ठीक है, तो उन कोई भी निगेटिविटी का हमारे ऊपर असर नहीं पड़ेगा।
और ऐसा तो है नहीं कि यूपी में इसके बाद कोई वैकेंसी ही नहीं आने वाली, ऐसा तो है नहीं, ठीक है। और सरकार भी अपना फ़ायदा देखना चाहता है, तो जैसे ही चुनाव, अगला चुनाव होने वाला होगा यूपी में, उसी के कुछ समय पहले आपको ढेर सारी वैकेंसीज देखने को मिल जाएंगी। तो एक समझदार व्यक्ति वही होता है जो कि मौके का सही फ़ायदा उठाए। और ये भी ना सोचिए कि जब वैकेंसी आएगा तब देखा जाएगा, जब न्यू वैकेंसी आएगी तब देखा जाएगा, उसके बाद तैयारी शुरू किया जाएगा। तो ऐसे लोग नहीं सेलेक्ट होते हैं जो वैकेंसी आने का इंतज़ार करते हैं, आ जाता है, फिर एग्ज़ाम डेट आने का इंतज़ार करते हैं, फिर तैयारी शुरू करते हैं, ठीक है। जो पहले से लगे हुए हैं, निरंतर तैयारी में तैयारी कर रहे हैं, अपने विषय में पारंगत हो रहे हैं, ठीक है, तो कहीं ना कहीं अगर हम रुक जा रहे हैं तो उनसे बहुत पीछे हो जा रहे हैं, ठीक है। तो जो नया नया तैयारी स्टार्ट किया है वो नहीं सेलेक्ट होगा, बल्कि वो सेलेक्ट होगा जो पहले से ही तैयारी में लगा हुआ है। ये चीज़ हमेशा आपको ध्यान देना है। और ये जो 2022 की जो वैकेंसी है UP TGT-PGT की, वो आपके लिए एक अच्छा मौका है। उसमें कोई निगेटिव मार्किंग भी नहीं है, ठीक है, जी के जी एस के क्वेश्चन भी नहीं आएंगे, पुराने पैटर्न पे आधारित है, एज लिमिटेशन नहीं है। और सबसे अच्छा अच्छी बात है कि इंटरव्यू को हटा दिया गया है टीजीटी में से। पीजीटी में इंटरव्यू है लेकिन टीजीटी में से हटा दिया गया। पहले इंटरव्यू था तो बहुत जगह देखने को मिलता था कि इंटरव्यू में बहुत सारे लोग जो पैसे देते थे उनका सिलेक्शन हो जाता था, जो नहीं दे पाते थे उनको नंबर कम करके नहीं होता था उनका सिलेक्शन, ठीक है। तो ये चीज़ आपके लिए फ़ायदा है। हो सकता है आने वाले समय में जी के जी एस भी जोड़ दिया जाए, सिलेबस चेंज कर दिया जाए, माइनस मार्किंग लगा दिया जाए। तो इन सब से अगर बचना चाहते हैं तो ये वैकेंसी आपके लिए गोल्डन चांस है। और ये भी हो सकता है कि लंबा टाइम हो गया है जब आपका जब फॉर्म आपने अप्लाई किया था, अभी तक एग्ज़ाम डेट नहीं है, एग्ज़ाम डेट आने तक एक लंबा गैपिंग हो जा रहा है, तो बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जो अप्लाई किए होंगे और कहीं ना कहीं और वो जॉब पकड़ लिए होंगे, ठीक है, किसी दूसरे स्टेट में या किस, किसी और जॉब की तैयारी कर रहे होंगे। तो अगर वो अच्छा जॉब प्राप्त कर लिया तो दोबारा इस एग्ज़ाम को देने नहीं आएंगे, तो वो सीटें भी कम लोग हो जाएंगे। अक्सर ऐसा होता है जब एग्ज़ाम कराने में जब लंबा समय लग जाता है तो बहुत सारे लोगों की संख्या जो होती है एग्ज़ाम देने वाले बच्चों की वो कम हो जाती है। तो कहीं ना कहीं इसका भी फ़ायदा आपको मिलेगा। और एक सबसे बड़ी कमी हमारे अंदर होती है कि हम अपने आप को कम आंकते हैं। कोई भी कम नहीं होता, छोटे स्तर से ही उठ के सब लोग आते हैं। ऐसे व्यक्ति ही सेलेक्ट होते हैं जिनको शुरुआत में कुछ भी जानकारी नहीं होती है। जैसे अगर मैं अपनी बात कर लूँ तो मुझे सिलेबस तक नहीं पता था, बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी जो इंग्लिश में मुझे नहीं पता था कि ये चीज़ भी होता है। तो जब मैंने तैयारी शुरू कर किया, उसके बाद हर चीज़ें मैं खोजती चली गई कि ये भी पढ़ना है, ये भी पढ़ना है, इसके बारे में जानकारी हासिल करना, जो चीज़ जहाँ से मिलता गया, ठीक है, यूट्यूब के माध्यम से, बुक के माध्यम से या फिर किसी टीचर के द्वारा, सब चीज़ों को इकट्ठा करके अपना मैंने स्टडी मटेरियल तैयार किया और पढ़ाई अपना शुरू किया। और अगर लगन है आपके अंदर तो बिल्कुल आप सेलेक्ट हो सकते हैं।
तो ये जो निगेटिविटी चारों तरफ दिखाई दे रही है कि पेपर लीक हो रहा है, निरस्त हो रहा है, इससे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और अगर परेशान होकर हम बैठ जाते हैं, कुछ नहीं करते, तो भी वैसे भी कुछ मिलने वाला है नहीं। तो क्यों ना ऐसी चीज़ें को किया जाए कि जिससे हमें कुछ ना कुछ लाभ मिले और कहीं ऐसा ना हो कि अच्छी खासी वैकेंसी आए और हम चूक जाएं, फिर बाद में पछतावा के सिवा कुछ ना बचे। क्योंकि जैसे ही अगला जो विधानसभा चुनाव जब संपन्न हो जाएगा, उसके बाद काफ़ी लंबे टाइम तक आपको कोई वैकेंसी देखने को नहीं मिलेगा। जो भी आना होगा उसके पहले ही आएगा। तो अगले एक दो सालों में ढेर सारी वैकेंसी आने वाली हैं। ऐसा नहीं है कि ये बात हवा हवाई कही कही जा रही है, चाहे वो UP TGT-PGT की न्यू वैकेंसी हो, चाहे वो एल टी ग्रेड की हो, ठीक है, चाहे वो जी आई सी लेक्चरर की हो। और एल टी ग्रेड से लोग पता नहीं क्यों भागते हैं। अक्सर मैं देखती हूँ टीजीटी वाले ये बोलते हैं कि एल टी ग्रेड में तो जी के जी एस का क्वेश्चन भी आएगा, तो उस पर हमारा पकड़ है नहीं, तो उसमें हम क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तीस ही क्वेश्चन तीस ही नंबर का आता है। तो ऐसा नहीं है कुछ भी कि आप आ, दूसरे बैकग्राउंड से है तो जी के जी एस के क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। ठीक है, अगर अच्छा समय देते हैं तो एक बेहतर नॉलेज आपका गेन हो जाएगा और उसमें भी आप सफल सफलता प्राप्त कर सकते हैं। तो किसी चीज़ को देख के पहली बार ही घबराना नहीं है, डरना नहीं है। और मौके का सबसे आ, समझदार व्यक्ति वही होता है जो सही मौके पर, ठीक है, सही निशाना लगाता है। तो कहने का मतलब यही है कि जागरूक रहिए और जो भी निगेटिविटी अभी दिखाई दे रही है उसको देख करके निराश नहीं होना है, हताश नहीं होना है आपको। ठीक है, अपने अंदर का उत्साह और जोश कम मत होने दीजिए और सब चीज़ भूल करके सिर्फ और सिर्फ जो आपका सब्जेक्ट है, ठीक है, जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं, उस विषय में अपने आप को पारंगत कीजिए। ठीक है, अभी भी बहुत सारी चीज़ें होंगी जो आपने अभी नहीं पढ़ा होगा, नहीं दोहराया होगा, उसको दोहराते रहिए। अगर आपने पूरा सिलेबस को पढ़ लिया है, ठीक है, तो उसको मल्टीपल टाइम्स रिवीजन कीजिए। सबसे ज़रूरी चीज़ है रिवीजन। बार बार सभी लोग कहते हैं कि रिवीजन ज़रूरी है। आप एक ही किताब को बीस बार पढ़िए, तीस बार पढ़िए, चालीस बार पढ़िए, जितनी अधिक बार पढ़ेंगे हर बार आपको लगेगा कुछ ना कुछ नया चीज़ हम इसको छोड़ रहे थे, इसको छोड़ रहे थे, इस बार दोहराने पे हम कुछ ना कुछ चीज़ें सीखते जा रहे हैं और वो चीज़ भूलता नहीं है। एक ही क्वेश्चन को जब एक बार आप बुक से देखते हैं, एक बार यूट्यूब पे देखेंगे, एक बार मॉक टेस्ट सॉल्व करते समय देखेंगे, ठीक है, तो वो चीज़ें बिल्कुल दिमाग में बैठ जाती हैं और आपका जो स्कोर होता है वो अच्छा आ जाता है। और अक्सर लोग एक अभी एक जो लेडीज़ है उनका फ़ोन आया था कि मैम मैं मॉक टेस्ट सॉल्व कर रही हूँ लेकिन सत्तर से ऊपर क्वेश्चन नहीं हो पा रहा है, तो क्या करें? तो आप डायरेक्ट मॉक टेस्ट पे क्यों चले जाते हैं? पहले जो थियरी है अपने सब्जेक्ट का पूरा पढ़िए, सिलेबस को कंप्लीट कीजिए, उसके कॉन्सेप्ट को अच्छी तरह से समझिए, उसके बाद आप मॉक टेस्ट लगाना शुरू कीजिए। ठीक है, बेहतर नंबर ज़रूर आएगा।
और कुछ लोग ये भी पूछ रहे थे कि अभी एग्ज़ाम डेट चूँकि आ नहीं रहा है तो क्या हमें कोई प्राइवेट जॉब ज्वाइन कर लेना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो देखिए, मेरा मानना ये है कि अगर बहुत ज़्यादा आपको ज़रूरत ना हो तो ना ही ज्वाइन करें। प्राइवेट जॉब ज्वाइन करने का मतलब ये प्रेशर बढ़ जाता है, ठीक है, मतलब वर्क का लोड बढ़ जाता है और हम उतना टाइम नहीं दे पाते हैं। एक तो डिस्टर्ब रहते हैं, शारीरिक थकान भी होता है, मानसिक थकान होता है, फिर टाइम मैनेजमेंट नहीं हो पाता है और कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हो जाते हैं। इसलिए बहुत ज़्यादा अगर ज़रूरत ना हो तो जॉब को नहीं ज्वाइन कीजिए और पूरा पूरा टाइम जो है अपना पढ़ाई पे लगाइए, ठीक है। तो आज के वीडियो का मकसद यही था कि सभी निगेटिविटी को दूर करके, ठीक है, अपना मन शांत कीजिए, एक अच्छा सा टाइम टेबल बनाइए अपने सुविधा के अनुसार, जो भी आपके पास जो समय मिलता है और जो भी आपका सब्जेक्ट हो, ठीक है, उसके एक एक टॉपिक को, ठीक है, बार बार मैं कहती हूँ आपका पूरा सिलेबस जो है जितने छोटे छोटे टॉपिक्स में बांट सकते हैं बांटिए और उसको एक एक टॉपिक को इतने बेहतर ढंग से तैयार कर लीजिए कि क्वेश्चन किसी भी तरह से घुमा के पूछ दिया जाए, आपका सिलेक्शन एकदम पक्का हो। और सबसे बड़ी बात है, खुद को कभी कम नहीं आंकना है, कभी अपना कॉन्फिडेंस कम नहीं होने देना। अगर कोई हमेशा ये चीज़ नहीं सोचना चाहिए कि कौन-कौन से वजह है जिनकी वजह से सिलेक्शन नहीं हो सकता है, हमेशा ये सोचना चाहिए कि कौन-कौन से वो कारण हैं जिनकी वजह से हम सिलेक्शन ले सकते हैं, ठीक है। जब ये सोचेंगे तब आप ज़रूर सेलेक्ट होंगे, आपके साथ हमेशा अच्छा ही होगा, ठीक है। तो उम्मीद है आज का वीडियो अच्छा लगा होगा और यदि कोई भी डाउट्स है, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। यदि चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।